जै शिरी राम मित्रो अयोध्या कांड का यह है प्रसंग मैं आप सभी को सुना रहा हूँ जहां पर भगवान शिरी राम के राज तिलक की तयारी की घोशना की जाती है सब के हिर्दे में ऐसी अभिलाशा है और सब महादेव जी को मानकर प्रातन करके कहते हैं कि राजा अपने जीते जी शिरी राम चंदर जी को यू राज का पदद दे दे एक समय रगुकूल के राजा दसरजी अपने राज सारे समा सहीत राजसभा में राजसभा में भी राजमान थे महराज समस्त पुन्यों की मूर्ति हैं उन्होंने शिरी रामचंदर जी का सुंदर यस सुंकर अतियंत आनंद हो रहा है सब राजा उनकी क्रिपा चाहते हैं और लोक पालगन उनके रुक को रखते हुए अनुकूल होकर प्रिति करते हैं प्रित्वी आकाश पताल तीनों भोनों में से भूत बविश्य वर्तमान तीनों कालों में दसरजी के समान बढ़ भागी कोई और नहीं है मंगलों के मूल शिरी राम चंदर जी इनके पुत्र हैं उनके लिए जो कुछ भी कहा जाए सब थोड़ा है राजा ने सभाविक ही हाथ में दरपन ले लिया और उसमें अपना मुख देख कर मुकुट को सीधा किया देखा की कानों के पास बाल सफेद हो गए हैं मानो बढ़ापा ऐसा उपदेश कर रहा है कि हे राजन शिरी राम चंदर जी को यूराज पद दे कर अपने जीवन और जनम कॉलाब क्यों नहीं लेते खिर्दे में यह विचार लाकर यूराज पद देने का निश्चे कर राजा दसर जी ने शुब दिन और सुन्दर समय पाकर प्रेम से पुल की श्रीर हो आनंद में मन से उसे गुरू शिष्ट जी को जा सुनाया राजा ने कहा है मुनी राज कृपया यह निवेदन सुनिये मैं शिरी रामचंदर जी शिरी रामचंदर जी आप सब प्रकार से सब योग्य हो गए हैं सेवक मंत्री सब नगर निवासी और जो हमारे शत्रू हैं मित्रिया उदासीन हैं सभी को शीरी राम चंदर जी वैसे ही प्रिय हैं जैसे वे मुझको हैं उनके रूप में आपका अशिर्वाद ही मानों स्रीर धान करके शुशोबित हो रहा है ये स्वामी सारे ब्रह्मन उसने किशी ने नहीं किया आपके पवित्र चरनरज की पूजा करके मैंने सब कुछ पा लिया अब मेरे मन में एक ही अभिलाशा है हे नात वह भी आपके ही अनुरह से पुरी होगी राजा का सहज प्रेम देखकर मुनी ने परसंद होकर कहा नरे शाग्या दीजिए कहिए क् हे राजन आपका नाम और यस ही संपुन मन चाही वस्तों को देने वाला है हे राजाओं के मुकुट मनी आपके मन के अभिलासाफ हलका अनुगमन करती है अर्थात आपके इच्छा करने से पहले ही फल उत्पन हो जाता है अपने जी में गुरु जी को सब प्रकार से प्रसंद जानकर हर्शित होकर राजा कॉमलवानी से बोले हे नात शिरी राम चंदर जी को यूराज कीजिए क्रिपा करके कहिए आग्या दीजिए तो तयारी की जाए मेरे जीते जी यह आनंद उत्सव हो जाए जिससे सब लोग अपने नित्रों का लापरापत करें प्रभू आप के परसास से सिवजी ने सब कुछ निभा दिया सब इच्छाएं पूर्ण कर दी केवल यही एक लालसा मन में रह गई है इस लालसा के पूर्ण हो जाने पर फिर सोच नहीं श्रीर रहे या चला जाए जिससे मुझे पीछे पच्छतावा नहीं हो दसरजी के मंगलो अरनंद के मूल सुंदर वचर सुनकर मूनी मन में बहुत परसन होए वसिष्ट जी ने कहा है राजन सुनिये जिनसे वी मुख होकर लोग पच्छताते हैं और जिनके भजन बिना ही जलन नहीं जाती वही स्वामी सर्वलोख महेश्वर श्री राम जी आपके पुत्र हुए जो पुट्र प्रेम के अनुगामी हैं शिरी राम जी पवित्र प्रेम के पीछे पीछे चलने वाले हैं। इसी से तो प्रेम वर्ष आपके पुत्र हुए हैं। उन लोगों ने जै जीव कहकर सिर नवाए तब राजा ने सुन्दर मंगल में वचने शिरी राम जी को यूराजबत देने का पस्ताव सुनाए और कहा यदी पंचो को आप सब को यह मत अच्छा लगे तो हिर्दय में हर्शी तोकर आप लोग शिरी राम चंदर जी का राज़ पती आप क्रोणों वर्ष जी हैं आपको जगत भर का मंगल करने वाला भला काम सोचा है हे नाज शिकरता कीजिए देर न लगाइए मंत्रियों की सुन्दर मानी सुनकर राजा को ऐसा अनंधुआ मानों बढ़ती हुई सुन्दर बढ़ती हुई बेल सुन्दर डाली का सहरा पा गई हो राजा ने कहा शिरी रामचंदर जी की राज अभीशे के लिए मुनी राज विसिष्ट जी को कि जो जो आग्या हो आप लोग वही समतुरंत करें मुनी ने हर्शित होकर कोमल वानी से कहा कि संपूर्ण स्रेष्ट तीर्थों का जल ले आओ फिर उन्होंने जो जगत में राज विशेक के योग्य होती हैं सब को मुवाने की उन्होंने आग्या दी मुनी ने वेदों में कहा हुआ सब विदान मताकर कहा नगर में भूसे मंडब चोद्वे सजाओ फलों समेत आम सुपारी और केले के वरिक्ष नगर की गलियों में चारों और रोप सुन्दर मनियों के मनोहर चोक पुरुआओ और बाजार को तुरंत सजाने के लिए कहदो शिरी गणेश जी गुरू और कुल देवता की पूजा करो और भूदेव ब्राह्मनों की सब प्रकार से सेवा करो ध्वजा पताका तोरन कलश घोडे रत और हाथी सब को सजाओ मुन पहले से ही कर रखा है था राजा ब्राहमन सादू और देवताओं को पूज रहे हैं और शिरी रामचंदर जी के लिए सम्मंगल कार्या कर रहे हैं शिरी रामचंदर जी के राज्य विशेग की सुहावनी खबर सुनकर ही आवदपूर में बड़ी धूंदाव के बधावे बजने लगे शिरी रामचंदर जी और सीता जी के श्रीर में भी सुब शुकन होने लगे उनके सुंदर मंगल अंग फरकने लगे पुलकीत होकर वे दोनों प्रेम सहीत एक दूसरे से कहते कि ये सुब शुकन भरत के आने की सूचना देने वाले हैं उनको मामा के घर गए ब में कौन प्यारा है सुकुन का सब बस यही फल है दूसरा रही शिरी रामचंदर जी को अपने भाई भरत का दिन रात ऐसा सोच रहता है जैसे कच्छुए का हिर्दे अंडों में रहता है इसी समय यह परमंगल समाचार सुनकर सारा रानिवास हर्षित उठा जैसे चंद्रम को पढ़ते देखकर समुद्रों में लहरों का विलास आनंद शुशोबित होता है सबसे पहले रानिवास में जाकर जिनों ने यह वचन समाचार सुनाए उन्होंने बहुत से आभूशन और वस्त्र पाए रानियों का स्रीर प्रेम से पुलकित हो उठा और मन में मन प्रेम म मगन हो गया वे सब मंगल कलस्क सजाने लगी सुमित्रा जी ने मनी रतनों के बहुत प्रकार के सुन्दर अतियंत सुन्दर और मनोहर चोक पुराए आनंद में मगन हुई शिरी रामचंदर जी की माता को शल्या जी ने ब्रामनों को बुला कर बहुत दान दिये उन्होंने ग्राम देवियों गदेवताओं और नागों की पूजा की और फिर बली बेट देने को कहा अर्थात कारह सिधी होने पर फिर पूजा करने की मनोती मानी और प्रातना की की जिस प्रकार से सुरी रामचंदर जी का कल्यान हो दया करके वही वर्दान दीजिए कोयल किसी मीठी वानी चंद्रमा के समान मुख वाली और हिन के बच्चे के सेनेत्रों वाली इस्त्रिया मंगलगान करने लगी शिरी रामचंदर जी का राजय विसे सुनकर सभी स्त्रिपुर्शाशी तो उठे और विधाता ने अपने अनकूल समझकर समंगलसाज सजाने लगे जय शिरी राम तब राजा ने विसिष्ट जी को बुलाया और शिक्षा समो योची तुपदेश देने के लिए शिरी रामचंदर जी के महल में भेजा गुरु का आगमन सुनते ही शिरी रोगनाज जी ने दरवाजे पर आकर उनके चर्णों में मस्तक नवाया आदरपुरुक अर्द देकर उन्हें घर में लाए और शोड़ोफचार से पूजा करके उनका सम्मान किया फिर सीता जी सहीत उनके चर्ण स्पर्षकी जिसमान दोनों हाथों को जोड़कर शिरी राम जी बोले यद भी सेवक के घर स्वामी का पधार न मंगलों का मूल है और अमंगलों का नाश करने वाला होता है तथा पिहे नात उचित तो यही होता है कि प्रेम पुरुवक दास को वही दास को ही कारक के लिए बुला भेजते ऐसी ही नीती है प्रंतु प्रभु आपने प्रभुता छोड़कर स्वईम यहां पधार कर जो सने किया है इससे आज यह घर पवित्र हो गया है गोसाई अब जो अग्या हो मैं वही करूँगा स्वामी की सेवा में ही सेवक का लाव है शिरी रामचंदर जी ने प्रेम में सने होई वचनों को सुनकर मुनिव सिष्ट जी ने शिरी रगुनाज जी की परसंसा करते होई का है राम भला आप ऐसा क्यों ना कहें आप सुर्य वर्श के भूशन जो है शिरी राम चंद्र जी के गुर्ण शील और सभाव का बखान कर मुनी राज प्रेम में पुलकित होकर बोले है राम चंद्र राजा दसर जी ने राज्य विशेक की त्यारी की है को यूराज पत देना चाहते हैं इसलिए है राम जी आज आप उपवास हवन आदी विदी पुर्वक सब सहियम कीजिए जिसे विधाता कुश्व पुर्वक इस काम को सफल कर दे निबादे गुरु जी शिक्षा देकर दसर जी के पास चले गए और राम चंद्र जी ने पुईतर विहा आदी सब उससा साथ ही होए इस पर भी निर्मल वन्ष में यही एक नुचित बात हो रही है और कि सब भाईयों को छोड़कर राजय भिशेक एक बड़े काम मेरा ही होता है तुलसीजा जी कहते हैं प्रभू शिरी राम चंद्र जी का यह सुंदर प्रेम प्रचन कहकर उनका सम्मान किया बहुत प्रकार के बाजे बजे रहे हैं नगर के अतिशे आनंद का वरना नहीं हो सकता सब लोग भरजी का आगमन मना रहे हैं और कह रहे हैं कि वेशिगर ही आवे और राजी विशे काउसों देखकर नेत्रों का फल प्रापत करें बाजार रास्ते गली घर गली चबुत्रों पर जहां तहां पुरुष और इस्त्रियापस में यही कहते हैं कि कल वैशुब लगन महुर्त कितने समय है कितने समय है जब विधाता हमारी अभिलाशा पूरी करेंगे जब सीता जी सहीत शिरी राम चैद्री सुरण के सिहासन पर विदा राजेंगे और हमारा मन चीता होगा मनों कामना पूर्ण होगी इदर तो यह सब कह रहे हैं कि कल कब होगा उधर कुछक्री देवता विगन मना रहे हैं उन्होंने देवताओं के और विधावे नहीं सुआते जैसे चोर को चांदनी रात नहीं भाती सरस्वती जी को बुला कर देवतार विने कर रहे हैं और बार बार उनके पैरों को पकड़कर उन पर गिरते हैं वे कहते हैं माता हमारी बड़ी विपत्ती को देख कर आज वही कीजिए जिश्ये शीरी राम चंद्री जिर्राजय त्याकरवन को चले जाए और देवताओंका सब कारे सिध्ध हो जा कर मा सरस्वती जी खड़ी-खड़ी पच्ता रही है कि हाए मैं कवनवल के लिए हे मंत्री तु की रात हुई उन्हें इस प्रकार पच्ताते देखकर देवताव विन्य करके कहने लगे हे माता इसमें आपको जरा भी दोश ना लगेगा शिरी रगुनाजी विशाद और हर्स से रहित हैं आप तो शिरी राम जी के सब प्रभाव को जानती ही हैं जीव अपने कर्मशी सुख दुख का भागी होता है अतेव देवताओं के इत के लिए आप अयोध्या जाएए बार बार चण पकड कर देवताओं ने सरस्वती को संक कोच में डाल दिया तब वे यह विचार कर चली की देवताओं की बुद्धी ओच्छी है इनका निवास तो उचा है पर इनकी करनी नीची है ये दूसरों का एश्योरे नहीं देख सकते प्रतु आगे का काम का विचार करके शिरी राम जी के वन जाने से राक्षोषों का व शित होकर दसरजी की पुरी अईद्या में आई मानो दुसह दुख देने वाली कोई ग्रह दशा आई हो मित्रो मैंने आप सभी को यह वह वरितांत कहा है अईद्या कांड का राम चित्रमानस का जहां पर भगवान शिरी राम चंदर जी को राजा दसरजी यूराजपत देन की घोशना कर रहे हैं परंतु एक तरफ देवता माता सरस्वती से निवेदन करते हैं आग रहा करते हैं कि है माता सरस्वती कुछ कीजिए जिससे भगवान शिरी राम यूराज नहों और वनवास के लिए जाएं ताकि दुष्ट राक्ष्णों का वद्ध किया जा सके मित् प्रसंग अच्छा लगे तो इसे शेर जूर कीजिएगा जै श्री राम